मेरे प्यारे देश्वासियों मन की बात में अब एक ऐसे विशे की बात जिसे सुनकर आपका मन प्रफुलित भी होगा और आपको प्रेणा भी मिलेगी बीते दिनों हमारे अलम्पिक गोल्ड मेडल विजेता निरज चोपड़ा फिर से सुर्खियों में चाये रहे अलम्पिक के बाद भी वो एक के बाद एक सफलता के नए नए किर्थेवान स्थापित कर रहे है फिन्लेंड में निरज ने पावो नुर्मी गेम्स में सिल्वर जीता यही नहीं उन्होंने अपने ही जेवलिन थोके रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया कोवर्टोन गेम्स में निरज ने एक बार फिर गोल्ड जीतकर देश का गवरो बढ़ाया ये गोल्ड उन्होंने ऐसे हालोतों में जीता जब वहां का मौसम भी बहुत खराब था यही होशला आज के युवा की पहचान है स्टार्ट अप से लेकर स्पॉर्ट्स वर्ड तक भारत के युवा नए नए रिकॉर्ड बना रहे हैं अभी हाल में ही आयोजित हुए खेलो इंडिया यूद्स गेम्स में भी हमारे खेलाडियों ने कई रिकॉर्ड बनाए आपको जानकर अच्छा लगेगा कि इन खेलों में कुल बारा रिकॉर्ड टूटे हैं इतना ही नहीं ग्यारा रिकॉर्ड महिला खेलाडियों के नाम दर्ज हुए हैं मनिपूर की एम मार्टिना देवी ने वेट लिप्टिंग में आठ रिकॉर्ड बनाए हैं इसी तरह संजना, सोनाक्षी और भावना ने भी अलग-अलग रिकॉर्ड बनाए हैं अपनी महनत से इन खेलाडियों ने बता दिया है कि आने वाले समय में अंतरराष्ट्य खेलों में भारत की साख कितनी बढ़ने वाली हैं मैं इन सभी खेलाडियों को बधाई भी देता हूं और भविश के लिए सुपकामनाई भी देता हूं साथियों खेलो इंडिया यूद गेम्स के एक और खास बात रही हैं इस बार भी कई ऐसी प्रतिभाएं उभर कर सामने आई हैं जो बहुत साधार परिवारों से हैं इन खेलाडियों ने अपने जीवन में काफी संगर्स किया और सभलता के इस मुकाम तक पहुँचे हैं इनकी सफलता में इनके परिवार और माता पिता की भी बड़ी भूमिका है सत्तर किलोमेटर सैकलिंग में गोल जितने वाले स्रीनगर के आदिल अलताव के पिता टेलरिंग का काम करते हैं लेकिन हुनों ने अपने बेटे के सपनों को पूरा करने के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ी आज आदिल ने अपने पीता और पूरे जमुकेश्मिर का सिर्गर्व से उंचा किया है वेट लिप्टिंग में गोल जितने वाले चिन्ने के एल धनुष के पिता भी एक साधारन कारपेंटर है सांगली की बेटी काजोल सरगार उनके पिता चाय बेचने का काम करते हैं काजोल अपने पिता के काम में हाद भी बटाती थी और वेट लिप्टिंग की प्रेक्टिस भी करती थी उनकी और उनके परिवार के महनत रंग लाई और काजोल ने वेट लिप्टिंग में खुब भावाई बटोरी है ठिक इसी प्रकार का करीश्मा रोहतक की तनुने भी किया है तनु के पीता, राजबीर सी, रोहतक में एक स्कूल के बस ड्रावर है तनुने कुष्ती में स्वन पदक जीत कर अपना और अपने परिवार का, अपने पापा का सपना सच करके दिखाया है साथियों खेल जगत में अब भारतिये खेलाडियों का दबदबा तो बढ़ी रहा है साथ ही भारतिये खेलों की भी नहीं पहचान बन रही है जैसे कि इस बार खेलों इंडिया यूद गेम्स में आलेम्पिक में शामिल होने वाली स्पर्धाओं के अलावा पांच स्वदेसी खेल भी शामिल हुए थे ये पांच खेल है गतका, ठांगता, योगासन, कलरिया पट्टू और मलखम साथियों भारत में एक ऐसे खेल का अंतराष्ट्य टूर्नामेट होने जा रहा है जिस खेल का जन्म सद्यों पहले हमारे ही देश में हुआ था, भारत में हुआ था ये आयोजन है 28 जुलाई से शुरू हो रहे सत्रंज अलम्पियाड का इस बार शत्रंज अलम्पियाड में 180 से भी जादा देश हिस्सा ले रहे हैं खेल और फिटनेस की हमारी आज की चर्चा एक और नाम के बिना पूरी नहीं हो सकती ये नाम है तेलंगणा की माउंटेनियर पूरुना मालाबत का पूरुना ने सेवन समिट्स चैलेंज को पूरा कर काम्याभी का एक और परचम नहराया है सेवन समिट्स चैलेंज यानि दुनिया की साथ सबसे कठीन और उंची पहाड़ियों पर चड़ेने की चुनावती है पूरुना ने अपने बुलंद होस्टलों के साथ नौर्थ अमेरिका की सबसे उंची चोटी माउंट देनाली की चड़ाई पूरी कर देश को गवरुनाजित किया है पूर्णा भारत की वही बेटी हैं जिन्होंने महतेरा साल की उम्मर में माउंट एवरेश्ट पर जीत हासिल करने का अध्भूत कार्नामा कर दिखाया था साथियों जब बात खेलों की हो रही है तो मैं आज भारत की स्तरवादिक प्रतिभासाली क्रिकेटरों में उनमें से एक मिताली राज की भी चर्चा करना चाहूंगा उन्होंने इसी महिने क्रिकेट से सन्यास की गोश्णा की है जिसने कई खेल प्रेमियों को भाव कर दिया है मिताली महज एक साधरन खिलाडी नहीं रही है बलकि अनेक खिलाडियों के लिए प्रेनास्रोत भी रही है मैं मिताली को उनके भविश के लिए धेर सारी शुब कामनाई देता हूँ